Hello everyone, I am Shwetambari Sharma from kmsfashion. आज हम Forms of Mate selection करने जा रहे हैं, जो हमारा FAMILY STUDIES का काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इंपॉर्टेंट इसलिए है बिकॉज इसके ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन आता है। जब से ऑनलाइन एग्जाम्स हुए हैं और हमारा जो फॉर्मेट है, जो हमारा सिलेबस है वो चेंज हुआ है, होम साइंस एग्जाम की हम बेसिकली बात कर रहे हैं, तो उसके अंदर जैसे ही वो चेंज हुआ तो वहाँ पर कुछ एक टर्म्स, कुछ एक, अ, मैच द फॉलोइंग्स के वे में या डायरेक्ट आपको एक स्टेटमेंट दे दी गई है और नीचे उसके चार ऑप्शंस दे दिए गए हैं, तो आपसे डायरेक्ट वो डेफिनेशन भी पूछते हैं। सो ये बहुत ज़्यादा बेसिक क्वेश्चन है जो आता है, मैच द फॉलोइंग्स के अंदर भी आता है और साथ के साथ हमारे डायरेक्ट क्वेश्चन भी आता है। So Forms of Mate selection का मतलब क्या होता है कि prefer a mate selection of their status, class, ethnic group, race etcetera. हमें अपने मेट को सिलेक्ट करना, मेट हमारा मतलब क्या, जो हमारा पार्टनर होगा उसको सिलेक्ट करने की यहाँ पर बात की गई है। तो अपने मेट को सिलेक्ट करने के लिए हमें क्या-क्या चीज़ करनी पड़ती है, यहाँ पर है हमारे जो, अ, अलग-अलग फॉर्म्स है, that is endogamy, exogamy, homogamy, hypergamy, hypogamy and heterogamy. So, uh, homogamy and heterogamy भी हमारे इसमें आते हैं। सो ये हमारे, अ, six type of, um, Forms of Mate selections हैं। आइए वन बाय वन करते हैं। First is endogamy and exogamy. Endogamy और एक्सोगेमी क्या होता है? मैरिज के अंदर दो हैं, एक एंडोगैमियस है और एक एक्सोगैमियस है। सो एंडोगैमियस के अंदर क्या होता है, it specifies that its member must marry within their group. उनके मेंबर्स को उनके ग्रुप के अंदर ही शादी करनी होती है, मैरिज करनी होती है। जैसे कि अपने ही ट्राइबल के अंदर, अपनी ही कास्ट के अंदर, अपनी ही सब कास्ट के अंदर और अपने ही वर्ण्स के अंदर। जैसे ही मैरिज की बात होती है, आप लोगों की होती होगी या किसी की भी आपने सुना होगा, तो इन सब कैटेगरीज की हमने, अ, ज़रूर, अ, कभी ना कभी डे टू डे लाइफ में सुना होगा। सो, ये एंडोगैमी होती है। और एक्सोगैमी होती है people must marry outside their group. Outside their group means जो आपका गोत्र है वो गोत्र का लड़का या लड़की नहीं होनी चाहिए, उसका वही सेम परिवार नहीं होना चाहिए, स्पेंडा भी, स्पेंडा जो रिलेशनशिप है वो भी नहीं होना चाहिए। अब बेसिकली हमारा, अ, क्वेश्चन आ जाता है यहाँ पर कि हमारा स्पेंडा कौन सा हमारा मैरिज का रिलेशनशिप होता है। तो जब कोई भी पर्सन एक्सटेंड करता है, अब सपोज कीजिए जो हमारी, अ, मदर की लाइन के, अ, थ्री जनरेशन्स ले लो और फादर की लाइन की फाइव जनरेशन्स ले लो, तो उनके बीच भी शादी नहीं हो सकती। कहते हैं ना कि अपने, अम, फादर के जो, अ, सपोज ताऊ जी हैं, उनके बच्चों के भी, मतलब होता है ना कि, अ, रिलेटिव्स के बच्चों के बच्चों के से साथ भी शादी नहीं हो सकती। तो स्पेंड, अ, स्पेंडा हमारी जो मैरिज होती है वो हमारा ऐसा रिलेशनशिप होता है जिसके अंदर मदर की लाइन के थर्ड थ्री जनरेशन और फादर की लाइन के फाइव जनरेशन तक हमें छोड़ना होता है और उसके बाद हम मैरिज कर सकते हैं। Those are exogamous. And last is village की कई लोग क्या करते हैं कि अपने विलेज में शादी नहीं करनी, बाहर के विलेज में शादी कर सकते हैं। सो ये हमारी दो कैटेगरीज हैं, एंडोगैमी एंड एक्सोगैमी।
नेक्स्ट है होमोगैमी एंड हिट्रोगैमी। तो होमो और हिट्रो का मतलब क्या होता है? Tendency of people who have similar character. Homo मतलब सेम, ठीक है, तो जिन भी लोगों के अंदर उनकी जो करेक्टरिस्टिक्स है, जो क्वालिटीज़ है वो सेम रहती हैं, वो एक दूसरे से शादी कर लेते हैं। ये, uh, it's largely as a result of propinquity, that is our similarities. आपको कुछ एक चीज़ों का मतलब पता होना चाहिए। इस तरह की वर्डिंग्स भी एनटीए यूज़ करता है। सो प्रोपिनक्विटी मतलब होता है सिमिलैरिटीज़, कि हमारा नियरनेस हो गया, एफिलेशन हो गया, क्लियर। और हिट्रोगैमियस उससे ऑपोजिट होता है, जैसे होमो सेम होता है, हिट्रो का मतलब डिफरेंट होता है। So marriage between two individual that differ in a certain criteria, so किसी भी क्राइटेरिया पे वो लोग डिफरेंट होते हैं। और लास्ट हमारी जो आती है that is hypergamy and hypogamy. Hypergamy का मतलब क्या होता है? जब मैरिज होती है between a high class man and a low class women in society. So man क्या है हमारा? हाई क्लास, और वुमेन क्या है? लो क्लास, तब हम हाइपरगैमी बोलते हैं। और हाइपोगैमी कब बोलते हैं? जब marriage between a high class women and a low class man, low class man हो और हाई क्लास वुमेन हो, तब हाइपोगैमी कहलाता है। सो ये बेसिकली सिक्स तरह की हमारी क्या थी, Mate Selection की फॉर्म्स थी। होपफुली आपको कंसेप्ट अच्छे से क्लियर होगा। हम कुछ एक बेसिक्स, अ, आपको FAMILY STUDIES के ऊपर हमारे व्यूअर्स की रिक्वेस्ट थी कि FAMILY STUDIES के ऊपर भी आप, अ, लेके आए, तो उसी से रिलेटेड हम, अ, बेसिक बेसिक जो क्वेश्चंस आते हैं, जो आज तक आए हैं, उन टॉपिक्स को ज़रूर लेके आएँगे। प्लीज़ ला-, लाइक कीजिए, शेयर ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए, अ, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ज़रूर दबाइए और टेलीग्राम चैनल पे भी हमें फॉलो कीजिए। Till then good bye, have a nice day.